शुपरेंटों और using극 Zhang और नेट दने जा रहे हैं किसके अंदर डीण चिज तो ढूंक क्या होता है कि अगोटा कमूशन नेटवर्क इसके नदर अपन का पणने जा रहे हैं उसके अंदर पढ़ने जा रहे हैं अपन नेटवर्क मॉडलल लएक है अब Philippines नेटवर्क मॉडल से क्या समस्विक्त हुआ थिक वहां सबसे पहले यह पतावना चाहिए पमनेटवोग काम करने के तरीके को को definota čia Network की कारे-परलि को define करना ही network model यहाँ पर यहाद रखना मैंने network model के लिए एक श्रब यूज मिलिया है कार्य-परली तेखर मैं जो डाला हूं कारे-परली पर ताकि अगर मैं जब आपको आगे सम्झांघ तो मैं आपको इसको डंक से बता पाऊंगा कि यहां पर कारे पढ़नाली से मतलब क्या हुआ अब देखो नेटवर्क मॉडल में मुख्यते दो परकार की नेटवर्किंग का उपयोग किया रहता है कौन-कौन सी पहले तो थी OSI मॉडल इसका कोश्य पीलपर के पहले पॉप सिस्टम इंटर कनेक्शन और इंटर कनेक्शन मोडल ओपन सिस्टम मोडल क到 क्यो पॉर्पनिक्वं इंटरनैट प्रोटोपोल मॉडल दोनों को हम पढ़ेंगा अभी से अंदर कि sa और नेट्वर्क मॉडल को दूसरे किस नाम से जाना दाता है प्रोटो को शूट के नाम से जाना दाता है ठीक है अब देखो अपन सबसे पहले किसको वह ऐसा ही मॉडल को पढ़ लेते हैं इसको मैं पूरा डिटेल में पढ़ाऊंगा तो आपको टेंशन लेने की जरुत नही पताता है कि किसी नेट्वर्क में डेटा या इंफॉमेशन कैसे सेंड या रिसीव होती है क्या किसी इसमें नेट्वर्क में डेटा और इंफॉमेशन कैसे सेंड रिसीव होती है और इस OSI मॉडल के सभी लेयर्स का अपना-पना अलग-अलग काम होता है जिससे की डेटा ए से एक सिस्टम से मालो इस सिस्टम से और इस सीस्टम कर एक कम्प्यूटर लिए और तक आसानी से पोऊंच सके इना मैं बापीस समझाता हूं आपको ऐसा हम और मोडल क्या होता है यह बताता है यह बताता है कि किसी dead work में data या information कैसे send या receive होती है इस model के अंदर सभी layers का अपना-पना अलग-अलग काम होता है जिससे की data एक system से दूसरे system पर आथानी से पहुंच सके अब आप बोलो कि इसमें layer कौन-कौन सी है देखो अभी अपन इसको आगे पढ़ेंगे तो इसके अब दूसरी बात क्या आती है यह जो OSI model है ना यह OSI model एक स्टेंडर रेफ्रेंस network model क्या है स्टेंडर्ड रेफ्रेंस network model है जो सेंडर और रेसीवर के बीच में communication क्या करता है डिफाइन करता है अब आप बोलो के सरी रेफ्रेंस model क्या होता है देखो OSI model एक reference model मैं कितनी बार बोल चुका हूं इसका मतलब यह होता है कि इसका इस्तमाल real life में नहीं होता है इसका OSI model का specific reference के रूप में काम करता है कि समझ में आया कि निया मेरे साफ से समझ में आया हो इसमें कोई दिक्कत की आई होगी अगर अपन OSI model के बार में पढ़ रहे हैं तो अपनको यह भी पता होना चाहिए आया कब यह OSI model आया कब तो OSI model को 1984 के अंदर क्या ISO मतलब इंटरनेशनल इस्तेंडर ओगनाइसेशन दूवारा विक्सित किया गया था और इसमें protocol को किसमें OSI model के अदर protocol को साथ लेयर में बाज़ित किया गया था अब आप बोलों कि सरे फॉर्टो को वहां से आगया है आपनों तो network model पॉर्ड़े नेचे मेंअदर बता आ प्रोटोकोल स्ट्ट्ट तो इसके अंदर OSI layer के अंदर क्या होता है प्रोटोकॉल को 7layers में समझना चाहें किसको OSI model को तो आप कैसे समझाना चाहोगे सर वो बताओ हमको तो अगर अपन OSI model को in short define करें तो OSI model equals to theoretical model या OSI model को अपन theoretical model बोल सकते हैं और theoretical model equals to क्या बोल सकते हैं network की कारेपरणाली को plus इसको protocol को layer के संदर्व में या प्रोटोकॉल को layer के संदर्व में define के जाता है OSI model के अंदर तो OSI model क्या है theoretical model है जिसके अंदर क्या होता है network की कारेपरणाली को और इसको protocol को layer के संदर्व में define किया जाता है यह आपका OSI model यहाँ पर हो चुका है अब देखो अपन OSI model की एक बार क्या यह जो परिभाशा है ना मतलब यह जो नीचे मैंने points लिखा है इसको पढ़ लेते हैं ताकि आपका एकदम के लिए हो जाए देखो यह है एक standard reference network model है देखो हर बार क्या रहा है reference आ रहा है याद बखना standard reference network model है OSI model जो sender जो sender और receiver के बीच में communication को परिभाशित मतलब define करता है को OSI model OSI model एक reference model है जैसा कि मैंने आपको बताया ही था ठीक है ना और आपने देखते हैं OSI model को 1984 में ISO क्या ISO मतलब international standard organization द्वारा विक्सित किया गया है OSI model में protocol को साथ लेयर में विभाशित किया गया है किसको protocol को किते लेयर में डिफाइन किया है साथ लेयर में अब आप बलों के सारी यह protocol क्या चीज़ आगई देखो जो मेरी series follow कर रहा है उसको तो समझ में आगया होगा protocol क्या होता है और जो फर्स टाइम इसी वीडियो पर आया ना उसको बिल्कुल समझ में आया होगा और अगर नहीं आया तो मैं आपको बता देता हूं ज्यादा तो नहीं बता हूंगा इसके बारे में वीडियो बढ़ा हो जाएगा कि protocol क्या है प्रोटोकोल मतलब होता है नियम काई उनको कितने साथ लेयर में किया गया किसके अंदर OSI किसके अंदर OSI model के अंदर किसमें OSI model के हैं अब अपन इन साथ लिएर देख लेते हैं ताकि क्या होगा ताकि यह होगा कि अपन और भी अच्छे समझ में आदाएगा कि अपन को अब इन साथ लियर को पढ़ना है तरह देखो सबसे पहले तो क्या होता है यहां पर तो आप होगा send एंट और यहां पर क्या होगा receiver end sender end मतलब क्या होता है जो ही डेटा send कर रहा है यह जो डिवाइस दीटा सेट कर रहा है रिसी अंदर ये डिवाइस चीज होता है यह सर्फ कोई पूछ है कि पूछ है के से ऍे items पूछра हुटा यह पूल Precis दूसरा रेसीवर एंड पर बॉटम टू टॉप अप्रोच हो लोगी जाती है ठीक है अब अपन सेंडर एंड से स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो सबसे पहले यहाँ पर साथवे नंबर की लेयर कौन सी है एप्लिकेशन लेयर फिर शेशन लेयर और फिर ट्रास्पोट लेय ट्रास्पोट लेयर के अंदर डटा सेग्मेंट के रुक में होता है अब जो साथ ना साथ चैर पांच और चाल यह जितनी भी लेयर ऐकोन-कौन सी एप्लिकेशन लेयर और प्रजिकेशन लेइशन लेयर और यह जानि जाती है कौन-कौन सी यह जो मैंने पकुता हिया आपक application layer presentation layer action layer Transport layer Upper Layer के रूप में उसके बाद में तीसे नंबर पे कौन से आती है Lower layer कहा जाता है यह responsibility होती है इनकी responsibility of Network इनकी Responsibility Network ही होती है ता अब देखो यहाँ से क्या होता है यहाँ से तो क्या अभी तक तो अपने बड़ा sender end पर प्रोटोकॉल कैसे कैसे काम करते हैं अब अपन देखते हैं कि जो receiver end है ना उसके ओपर फ़िवर पे प्रोटो कोलो के जाती है जो की नंबर लेयर से चालू होती है एंप्लिकेशन लिएर से उर जाती है और एससे ही आपके receiver end ये अंदर bottom-to-top approach वहाए होती है जिसके अंदर पहले आती है कौन सी पहले आती है physical layer दूसे नंबर पर आती है data link layer तीसे नंबर पे network layer चोटे नंबर पर लेयर को पढ़ना चालू करेंगे एक एक करके नेक्स्ट वीडियो से और अपन सबसे पहले कौन सी इस एप्लीकेशन लेयर को पढ़ेंगे तो गाइज अच्छा लगाओ तो लाइक करो शेर करो शब्सक्काइब करो थैंक यू थैंक यू फ़ाचिक